Gyanvapi को लेकर के जो कुछ भी चल रहा वो वाराणसी की कोर्ट में, हाई कोर्ट में अथवा सुप्रीम कोर्ट के निर्देशन में चल रहा है। किसी भी विषय पर अब तक ऐसा नहीं हुआ कि कोर्ट के बाहर जाकर के कोई बात कही जाए। कोर्ट के आदेशों का अनुपालन करने के लिए जो सक्षम अधिकारी नियुक्त किए गए, जब कोर्ट के जज से लेकर के प्रशासनिक अधिकारियों तक को व्यक्तिगत टारगेट करके और धमकी देकर के पूरी दुनिया में ये बताया जाने लगा कि ये लोग गलत कर रहे हैं, तो हम जानना चाहते हैं कि श्री राम जन्मभूमि के समय में जिस प्रकार सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस तत्कालीन जस्टिस दीपक मिश्रा को महाभियोग के लिए टारगेटेड किया गया और आज अजय कृष्ण विश्वेश से लेकर के वाराणसी के कमिश्नर, सीपी, मुख्य कार्यपालक अधिकारी विश्वनाथ मंदिर को टारगेट किया जा रहा है, तो क्या ऐसे ही अदालत की लड़ाई चलेगी? जिन लोगों को अदालत पर विश्वास नहीं है वो अदालत में मुकदमे लड़ क्यों रहे हैं? सिर्फ मीठा मीठा गप, कड़वा कड़वा थू, निर्णय उनके पक्ष में आएगा तो वो अदालत और संविधान को मानेंगे, अन्यथा निर्णय वाराणसी की कोर्ट ने दिए और दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके central Sunni Waqf board, Muslim personal law board ने जिस तरीके से न्यायपालिका से लेकर के कार्यपालिका तक को धमकाने का कार्य किया, वो इस देश के संत समाज को कतई स्वीकार नहीं है कि आप शहर को जलाने की बात कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि संविधान जला दिया जाए। कोलकाता में जिस प्रकार एक लाख संख्या की रैली, कल केरल में जिस प्रकार की रैली निकाली गई, कोलकाता से लेकर के केरल तक, उधर गुजरात में, इधर बरेली में तौकीर रजा की बयानबाजी, जिस प्रकार कोर्ट के निर्णय के खिलाफ जुमे की नमाज के बाद बंद का, जेल भरो का आह्वान किया गया, हमें जानना चाहते हैं कि वाराणसी की उस मस्जिद में डेढ़ सौ से दो सौ लोग नमाज पढ़ते थे, जिसको वो मस्जिद कहते हैं, और वो हमारा Gyanvapi का मंदिर है, डेढ़ सौ दो सौ लोग नमाज पढ़ते थे। अचानक ढाई ढाई हजार लोग वहाँ नमाज पढ़ने के लिए कहाँ से आ रहे हैं? ये कौन लोग हैं? बनारस के बाहर के लोग क्यों नमाज पढ़ेंगे वहाँ? बनारस में कुछ होता है तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? कौन लोग विभिन्न ग्रुपों को व्हाट्सएप ग्रुप चला करके नमाज के लिए, अगर हम कल को आह्वान कर दें कि जुमे की नमाज के बाद सोमवार के दिन बनारस के लोग निकले और विश्वनाथ मंदिर पहुंचे तो क्या हाल होगा? तो ये क्रिया की प्रतिक्रिया ये होनी स्वाभाविक हो जाती है, परंतु मेरा मानना है कि देश संविधान से चलेगा, इसलिए इस प्रकार की क्रिया प्रक्रिया से नहीं बचा गया। और प्रशासन को धमकी देने के बाद भी अगर कोई कार्यवाही नहीं की गई, अब तक एक सिंगल एफआईआर भी दर्ज नहीं किया गया, कोर्ट के आदेश से पूजा प्रारंभ हुई है। और जो लोग कह रहे हैं कि पूजा बंद होगी, तो हम तो ये जानना चाहते हैं कि उन्नीस सौ तिरानवे में किसके लिखित आदेश और किसके कारण से ये पूजा बंद हुई थी। पंडित सोमनाथ व्यास के उस तहखाना तत्कालीन अब Gyanvapi के तल गृह की पूजा उस समय किसके आदेश से बंद की गई थी, और आज जब कोर्ट के आदेश से प्रारंभ हुई है तो विभिन्न कोर्टों को धमकी देने के लिए देश भर में रैलियों का आयोजन, ये हम कतई स्वीकार नहीं करेंगे।
जो संगठन है आतंकवादी संगठन उनके निर्देश पर ये सारा काम हो रहा है।
कल कल केरल के कोकीझोड़ में एक लाख संख्या की और उनके पेज से
किनके पैसे?
ऐसा जमायत इस्लामी हिंद नाम के संगठन के पेज से लाइव किया जा रहा था यूट्यूब चैनल पर। वो मैं आपको लिंक दे देता हूं, आप खुद देखिए कौन-कौन वक्ता थे, बनारस से कौन लोग गए थे, वहां पे तीन दिनों से किसके साथ मीटिंगें चल रही हैं, केरल में कौन आका बैठा हुआ है, समुद्र के उस पार इस्लामिक देशों के संगठन के मुखिया बैठे हैं। सिर्फ समुद्र ही 45 मिनट में वहां से आप दुबई से केरल के तिरुवनंतपुरम हवाई अड्डे पे पहुंच सकते हैं। ये कौन लोग हैं? बनारस को अस्थिर करने के लिए केरल यहाँ से कौन-कौन लोग गए हैं? आप खुफिया तंत्रों से भी तो जानकारी मांग लीजिए, प्रशासन से भी तो कुछ पूछ लीजिए कि ये आरोप निराधार है कि ये आरोप सत्य है।
आपका आरोप जो है सीधे सीधे मस्जिद कमेटी से जुड़े लोगों पर है।
अंजुमन इंतजामिया कमेटी के लोग PFI के साथ मिलकर के बनारस को अस्थिर करने की साजिश रच रहे हैं, ये मेरा सीधा आरोप है। और काशी का संत समाज, इस देश का संत समाज ऐसा होने नहीं देगा। जो कुछ चलेगा कोर्ट में चलेगा, जो चलाना है कोर्ट में चलाइए, लेकिन शहर को अस्थिर करने के लिए जुमे की नमाज के बहाने जिस प्रकार की गैदरिंग पूरे देश के मस्जिदों में कराई जा रही है, वो हम स्वीकार नहीं करेंगे।
तो इसके लिए कुछ आप लोग एक्शन भी लेने की तैयारी कर रहे हैं? कोई कार्रवाई या पुलिस में कंप्लेन है कुछ?
जो करना है प्रशासन को करना है, प्रशासन के पास पूरी सूचना उपलब्ध है। क्या प्रशासन को हम बताएंगे?
नहीं मतलब प्रशासन इस पे क्या आंखें मूंद रही है?
प्रशासन, प्रशासन आंखें मूंदे या आंखें खोले, लेकिन इस शहर को दंगे की आग में झुलसने नहीं देना, ये जिम्मेदारी प्रशासन के साथ-साथ इस शहर के जिम्मेदार नागरिकों की भी है। तो एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते हमने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की।